दोस्ते दोस्तों आप सबको स्वागत है आपके अपनी चैनल फैंटसी दुनिया में गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कुस करेंगे साइप्रस टी टैन का मैच योग खेला जाएगा एस एलल वसस सी इसे के बीच यह होने वाला है थर्ड एंड फॉर्थ सेम टीम्स के बीच होगा दोनों मैच बट जो इंबॉर्टेन होगा देखो दोनों मैच के लिए वीडियो में बना रहा हूँ क्यूंकि मैं सभी प्लेस का रिकॉर्ड बताऊंगा आपको प्रोवावल बैटिंग ओडर यह आपको फॉर्स मैच में हेल्प होगा बट जो दोनों मैच में होगा वह है क्या इस एस एक और के और डोमेस्टी की ट्विंटी मतलब पाथ सिप्टिंबर को लाज्ट खेला था गाइस टेम्स तो वहां पर हम लोग को क्या कुछ देखने को मिला क्या कुछ सीखने को मिला इस सेरीज का पहला मैच जो था उसमें और मिलेगा इंडेफ अनलाइस ज्यादा मैं टाइमवेश नहीं करके अनलाइसिस में आना चाहूंगा वीडियो आप लाइक करके स्टार्ट करो इतना ही बताऊंगा कंप्लेट इस यह सब्सक्राइब भी कर देना एंड टेलीग्रम बहुत इंबॉटन है क्योंकि सब्सक्राइब के बाद स्टार्ट होने वाले बहुत ही जल क्या पॉर्टूगल में तो हुआ था टीटेन उसके बाद जो इरूपेंट की चैंपेंशिप चल रहा है ना उसके भी कवरेज आपको मिलेंगे तो इतना कुछ मिलने वाला है तो चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करो हैं सारे नौ बज़े से पहले टेलीग्राम जोन हो जाना क्यूंकि इस मैच का फाइनल अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे देने वाला हूं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक एड कर दूँगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कॉमें सेक्शन में पीन करके मिलेगा लिंक जिन भाई का लि सब्सक्राइब तो यहां पर तो यहां पर थोड़ा ना शुरू में बाउंस लेगा और थोड़ा डंप पीच होता है ना ऐसा टाइप का पीच है तो यहां पर बॉल ना थोड़ा रुक के भी आ गुड़ लेंद और शॉट अफड़ लेंद पे बॉल है वो थोड़ा कभी बाउंस ज्यादा हो रहा है कभी रुक के आ रहा है तो शॉट्स थोड़े शुरू में कम लगेंगे विकेश ज्यादा गिरेंगे और ओवराल साइप्रेस का अगर आप ट्रैक भी देखोगे वहां पर विकेट बहुत जादा गिरता है इस ग्राउंड पर गिनना चाहिए बहुत जादा लेची नब्बे यहां पर मेरे साब से ना एवरे स्कोर होगा एंवेन नब्बे भी चेस करना ना लिट्रिली बहुत जादा मश्किल होने वाला है सारे नों इंडिन टाम स्टार्ट हो सी सदून इनके साथ ओपन कर सकते हैं पथी रना बेलेस कुमार अब बील सी एस कुमार ना बहुत बरे हीटा रहे इस इनको अगसे टीम ना एज ऑपनर भी यूज़ करते हैं और कभी कबर मिडल ओडर गिदारा सिरिवर देने टिन ना कून यह कुछ आएंगे इनके और इस आप पे कुछ important players होंगे जिनको मैंने से करके मा करके रख दिया जिनको आपको अपने टीम से नहीं हटाना है मतलब 19 ऐसे में छे साथ प्लियर बताऊंगा जिन में से ना अपको अल्मुस्ट पार्च प्लियर लेकि जाना है important points लिए हाँ start हो गया analysis section अभी भी आपने like नहीं तो मैंने यहाँ पे leak नहीं पाया मैं माफी चाहता हूं इसके लिए मैं आपको देखके बता दूँगा next match से 18 match 18 innings में 352 run है इनका 10 का मैं बता रहा हूं ECS for E for ECS 20 over में wicket है 11 player ठीक लगा आपको बहुत अच्छा लगा मुझे तो and recently domestic में भी 5 match 5 innings में 99 run कुछ wickets भी है इनक चमाल सादून इनका नाम है तो आप अपने टीम में तो इनको रखना पड़ेगा रिसेंटली जो domestics इन्होंने खेल के आ रहा है ना वहाँ पे इन्होंने wickets भी निकाला ऐसा weekend नहीं निकाला मैं माफी चाहता हूं 12 कुछ गैस इन्होंने 16 over डाले recently domestic में और ना 5 weekend निकाले कि निकाला मैं यहाँ पर लिखना मिस्किया फिर गैस एन पथी रहना राइट एंडर बैस्पें राइटम मीडियम आ जाता है इसी एस रिकॉर बैस्पें के साथ क्या करना है यह आपको अच्छे से मालू मैं थरंगा ऐसा कुछ है इनका record मेरे साब साब रोटेशन डॉप कर स इस कुमादे को बैटिंग सेक्शन में थिक ठाक चॉइस बैटिंग फस्ना ज्यादा डिसेंट चॉइस है क्योंकि अक्सर हम लोग देखे है कि जो मिल्ल ओर के बैट्समें हो थे वो टीटेन फॉर्मेट में ना फो फॉर्स इनिंग अगर बैटिंग करेगा तो ज्यादा ब बैटिस आते हैं कंपेर्ट टू सेकेंड इनिक्स रिकॉर्ट इस में बहुत अच्छा है डिसेंटी में ठीक ठाक है अब रात में खेला हो रहा है आपको मालू है पॉर्टुकल टिटेन जो लास सिजन हुआ था हुआ पर एवरेश कुनना 60-70 थे ठीक है और वो रात वाला म मैस था और अभी जो पॉर्टुकल टिटेन हुआ था वहां पर स्कोर जादा बन रहा था सुबहें के मैचेस में तो मैं वहीं बताना चाहूंगा जो नाइट और इविनिंग के मैचेस होते हैं मैंने अक्सर नोटिस किया कि ECS के खास करके वहां पर रन स्कोर ना बहुत पर आजाएगा डिफेंशल भी को सकता है रिसेंटली डुमेस्टिक में साथ में साथ इनिक्स एक सो से तिस्टन पंद्रा ओवर पाच विकेट यार डिफेंशल पीक है बैटिंग सेक्षिन में हाईली लिस्ट प्रसंटेस प्यूपल सेलेक्ट किया है तो नमबर ऑब बॉल कर सकते हो एजा बॉलर नौट एजा राउंडर ओके मेरे सबसे बॉलिंग से ज्यादा बेटर है गिदरा का कुछ ऐसा रिकॉर बैट्स पैन है इसीएस में कुछ ऐसा है और डोमस्टिक आप देख रहे हो मिलान अकू रहेंगे छे मैच में पाच ओवर डाला अब इशू कि छे मैच में शना का छे मैच में चारी ओवर डाला मैं नहीं लेने वाला फिलाल संजे राइटेंटर बैट्स में राइटम स्पीन ज्यादा रिकॉर्ड अविलेबल नहीं है इनके गुना से करा बीस मैच 57 का एवरेज सोचो या टीटेन में यार 630 रन 34 ओवर 16 विकेट बढ यह बात क्यों बताना हूं क्योंकि बैटिंग फर्स्ट करेगा तो मैक्सिमम बैटिंग करने का चांस मिलेगा अगर बैटिंग सेगेंड किया में भी कोई बॉलर इन इस टीम से अगर तीन विकेट निकाल गया शायद हो ही कैप्टेन होगा और वो बॉलर न यह भी हो सकता ह मैं आ रहा हूं इनके उपर फिलाल दिवनान प्राथना थोड़े क्लियर नहीं है इनके रिकॉर्ड बट डिसेंट है चाहो तो जेल में ट्राइट जरूर कर सकते हो पतना को और सुजित तेना को नियार क्या ही रिकॉर्ड है इनका मैं क्या ही बताऊं इस एन में चार मेंच में नौ विकेट है देखो एक चीस एस में विकेट बहुत मिले है इनको डोमेस्टिक में भी विकेट मिले है इनको इसका क्लियर लॉजिक है कि एक बहुत बढ़िया विकेट टेकर है बॉलिंग फर्च कर रहा है इस्पेशली आप जाओ जियल बनाओ वाइस केप्टेन रिकॉर्ड आ सकता है यह कुछ इन दोनों के रिकॉर्ड यहां से आइधिंग जो रोशन सिरिवर्दा ने थोड़े ज्यादा मुझे बेटल लगने पाच मैच में 113 रन है मिडल और खिलते थे टीटी में तो ज्यादा बैटिंग मिलता था टीटैन में कम मिलेंगे थोड़ बनता हो रुवान को भी यूज कर सकते हो चार मैच में इन्होंने आट ओवर्ड डाला देखो ओवर्ड देखो पाच मैच में 19 ओवर्ड डाला विकेट डुमेस्टिक में अच्छा है ECN में थोरे कम है बर जो इंपक्ट है ना इनका मैक्सिमम इंपक्ट है चार मैच में सब्सक्राइब दोनों और मेरे इसाब से 20 में भी आप बहुत कम देखोगे कि दोनों और दोनों से कर रहा है तो यहां से मुझे लगता है कि इन दोनों से कोई एक ही बालिंग कराएगा ओविस्ली वह रुवान मनवा सिंगा होना चाहिए यह कपिल हमन्दा का रिकॉर्ड ह प्राथना का कुछ ऐसा रिकॉर्ड है आप चाहों तो जरूर्ड यूज कर सकते हो क्योंकि बॉलिंग शायद करा जाएगा यह कुछ इनका रिकॉर्ड है घमागे का कुछ ऐसा समंत कुमारा मुझे ज़्यादा अच्छे लगे नहीं कुछ प्लियर्स की सिस्क रिकॉर्ड ह कम अले यास मैंने दोनों कर एक और दिया डुमस्टीक में इन्हों ने पांच में आट ओवर तीट्वींटी में जहाँ पर बीस डालना है वहां पर आट डाला मतलब हमेशा ओवर कंपलीट कराया नहीं बट इस इस में उननीस में पाईस हुआ रहे अच्छा हुआ रहे में भ सब्सक्राइब करेंगे किसके जगा काईडिया सू के जगा अब जो है ना मैं जब देखा था इनके रिकॉर्स बेसिकली सी इसी तीन टीम मिलके बन रहा है ठीक है एक इनका में टीम जो सी इसी सही कहलता था डोमेस्टीक में और दो अलग अलग तीम अब दोनों अलग अलग तीम पर जाके जब मैंने ट्रेक करना स्टार्ट किया तो मुझे लगा ज अब आता हूं मैं इनसे प्लियर सजीब टीटेन में जादा तो चले नहीं अब तक बैटिंग थोड़े नीचे ही करेंगे लग रहा है नसी रहमेद में उपन तो करते थे अपने डोमेस्टीक में एल जेट लिमा सोल जालमी बोल के कोई टीम था उसके लिए ये खेलता था तो वहां पर इन्होंने उपन करके रखा है अलोडी हाइली सिलेक्टेड प्लियर इतना ज्यादा सिलेक्शन है कि लगेगा कैप्टिन ही बना दे बट मैं तो शायद नहीं लूँ बाकि आपकी मैंने सी ग्रानी में एकला मुझे बहुत बेटल लेगे लगे इसीन में नॉम मैं क्यों आपको बता रहा हूं थोड़े हीडिन है क्योंकि साइब्रस टीटन थोड़ा कंस्पिरिसी था इन में थोड़ा गाइस इनको लेके चर्चा हुआ था सबके बीच मेरे मन पर भी शंका थे बट फर्स दोनों मैस ठीक गया था यहां पर क्या हुआ था यहां पर एक सिरिज का रिकॉर्ड है अमंदीप के पास तीन में सीन इनिंग्स में इकतर रंड शे ओवर में चार विकेट तो आई डून नहीं कितना के लेंगे बेटर बट डोमेस्टीक में जब खेले इनोंने एक मैच एक इनिंग्स में दो ही रंड किया बॉलिंग भी नहीं किया तो लेके आपना मतलब डिस्क ले सकते हो तो जेल में लेना स्मॉल लीग में अगर बहुत से ले सेलेक्शन हो तो में भी इग्नोर कर सकते हो अगर आपके पस बेटर ऑप्शन से यह तीन हो तो मेरे जब से तो मतीलो आप और चर्चा भी मत करो टाइम विस्ट में हो जाएगा ठीक है और यहां से कौन आता हूं मैं कि रहा हूं अब यह डूमिस्टी खिल गया रहा है मैं यहां पर आग वाला मार्ग करके रखा क्योंकि यह मुझे भेंगल लगे पाच मैच पाच इनिक से एक सो तिपन रन चौदा ओवर में ग्यारा विकट मैं बता रहा हूं क्योंकि रहा है प्लस बाउलिंग से दे रहा है या पर बाउलिंग पहले माईने करेगा फिर बैटिंग तो वो प्लेएर आपके लिए न की ऐन गोटू पीख होगा तो यह मेरे सबसे गोटूपीख हो सकता है ड्रीम लेबं में भी अगर आपके पास गड़्स है क्योंकि सिलेक्शन बहुत ही लेस होने वाला है बहुत जादा आपको ना ओल्राउंडर सेक्शन में अच्छे प्लेस मिलेंगे यह अफर टॉस हम लोग कैल्कुलेट करके बता पाएंगे कौन से प्लेयर बॉलिंग करेगा बट स्टिल मेरे जब से बॉलिंग दो करना चाहिए डॉमस्टिक हर मैं में बॉलिंग डाल रहा है बंदा राच्षेकर पोल लोडी बारा मैच में 227 नौ इनिक्स में 17 बहुत अच्छा डिसेंड रिकॉर्ड है बट यह ना विद बैट थोड़े ज़्यादा सक्सेस्फूल है कंपेट विद बहुत बहुत बट जो इशू है कि इंपेक्ट तो इन मैच में भी आपको बता रहा था जहाँ पर इफ्तिकर जमान थे जो बॉलिंग बहुत ज़्यादा जो लास सिजन में किया नहीं था उन्होंने फर्स में बॉलिंग किया था विकेट भी निकाला था तो बॉलिंग फर्स्ट ज्यादा बेटर प्रीस को होते हैं कंपेट टू बॉलिंग सेगें इंपोर्टन रहा बात यह आप याद रखता हैं बॉलिंग फर्स ज्यादा इंपोर्टन मुझे लगड़े उमर शाह का कुछ ऐसा है रिकॉर्ड आप चाहू तो ट्राइब कर सकते हो बट यह बैट्स में ज्यादा बेटल लगे मुझे कंपेट टू एज सब्सक्राइब कर सकते हो फिलाल मैं अपडेट दे दूंगा टेलिग्राम पे मैं माफी चाहता हूं इनका थोड़ा कन्फूजन हो गया जवद अलीशा अच्छे मैच चैनिक्स 297 बाइस ओर में निकाल के रखे यह कुछ एलक्यू से खेलते थे दूसरे टीम से खेल रहे है आप अगर कंपेर करोगे उमर और जावत से मैं जावत का रिकॉर्ड लेके बहुत जादा एंप्रेस विद बॉल भी यह अक्सर मैंने देखा चार ओवर कंप्लिट खरा रहा था तो ज्यादा आप मुझे बेटर पिक लग रहे हैं कंपेर टू उमर शाह बाकी आपकी मर्ज देख अभी कबार यह जहिरूल स्लाम है अगर खेलेंगे तो मेभी बॉलिंग करा है क्योंकि डूमस्टिक में चार मैच में तेरा ओवर है इनका मार्किट्स का कुछ ऐसा रिकॉर्ड है चरण नलूरी हाइली सेलेक्टेड प्लियर इसीन में छे में छे ओवर में किवल और तो अच्छा नहीं है इनका बहुत ही कम बॉलिंग किया है तो जो मैं आपको बता रहा हूंगा इंपॉर्टन बात है कि आपको ना ओल्राउंड सेक्शन में उनको ट्राइगना सेकेंड इनिंग्स में मेरे हिसाब से टॉप और के बैट्समें को रखो बाकी मिदल और को करो सिनिंग्स हो रहा है तो गाइस डो निम करेंगे स honekte बॉलिंग को आपको अच्छे बॉल इंग्शिंग्स को ट्राहे ला高 जासों शोजी यसे चुजी त इंब नकून जैसे बॉलर्स को फिलाल यह रहा मेरा टीम मैंने फाइनल अपडेट आपको टेली नाम पे दूँगा मैं परसिनली बहुत ज़्यादा कश्मा कश्मे हूँ कि अल्राउंडर सेक्शन में क्या हो रहा है मैंने पॉल लूडी जो बॉलिंग कराएगा गुना से करा जावाद अल मैंने रखा है लेट सी क्या होता है और एस्टिन नाकुन को मैंने रखा कैप्टेन गुना से कड़ा ऑफ्वेस सा बात है रनी मिखला है हमारे पास वीसी है सद्दून जॉब को बॉलिंग भी करते हुए देखेगा बीलेस कुमारा निपून गमागे मुराली अलंकी है और यह दो बंदा है क्या है नाम इनका चैसी नलुडू और के रियास फिलाल में नलुडू को लिया आफटर टॉस यह मैं डिसाइड करूंगा मैं इसको रखूंगा या नहीं रखूंगा क्यूंकि इनका सेलेक्शन हाई है डेफाल्दू का रिस्क लेने का मतलब नहीं है बट सब्सक्राइड के लेना है बाकी एर प्लेयर्स के उपर है हमको स्टैट्स अच्छे से ढूंदना है निकालना है तो थैंक्यू गैस वीन करते रहना एंड सपोर्ट करना टेलीग्राम चॉइन हो जाना थैंक्यू बै करते हैं